अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम DifferentialEquation के बारे में पढ़ेंगे। तो फर्स्ट हम DifferentialEquation की डिफिनीशन लिखते हैं, यानी an equation involving derivative of a function or functions functions यानी वो इक्वेशन जिसमें डेरिवेटिव इन्वॉल्व हो उसे हम DifferentialEquation कहते हैं। फॉर एग्जांपल ये हमारे साथ एक इक्वेशन है x plus y equal to zero, एक इक्वेशन ये हो गया। दूसरा हमारे साथ y equal to two x plus three हो गया। थर्ड इक्वेशन हमारे साथ है y equal to sine x। Fourth equation हमारे साथ है y equal to x square plus e power x। Fifth equation हमारे साथ है y equal to e power x। इसी तरह हम सिक्स इक्वेशन लिखते हैं y equal to two x y plus x square. Seventh equation हमारे साथ x square plus y square equal to zero. तो यानी जब भी इसमें हमारे साथ डेरिवेटिव इन्वॉल्व हो तो उसे हम DifferentialEquation कहते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे x plus Y है, x plus y equal to zero. अगर हम यहाँ पे डेरिवेटिव लगाए x plus d, for example अगर y के लिए हम डेरिवेटिव लेते हैं तो ये हमारे साथ d y divide by d x हो जाएगा इक्वल टू ज़ीरो। तो y हमारे साथ यानी डिपेंडेंट वेरिएबल है विद रिस्पेक्ट टू x, यानी ये हमारे साथ डिपेंडेंट वेरिएबल हो गया, डिपेंडेंट या डिपेंडेंट वेरिएबल, और ये x हमारे साथ इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, तो इसको हम DifferentialEquation कह सकते हैं। यानी फॉर एग्जांपल जब भी हमारे साथ कोई इक्वेशन में d by D x आ जाए या d by D Y आ जाए, या इस तरह आप लिख सकते हैं d by D V हो या d by D T हो, तो वो हमारे साथ DifferentialEquation होगा। फॉर एग्जांपल ये हमारे साथ y है, यानी हम ये वाला पार्ट लेते हैं Y equal to e power x है, तो ये हमारे साथ यानी इसके साथ जब हम d बाई डी एक्स लगाए तो ये भी हमारे साथ DifferentialEquation होगा। अगर इसके साथ हम d बाई डी एक्स लगाए तो ये भी DifferentialEquation होगा। अगर इसके साथ d y divide by d x हम पुट करें तो ये सारे इक्वेशन के साथ जब हम d by d x put करें या d by d v put करें या d by d t put करें तो वो हमारे साथ DifferentialEquation होगा। उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ आ चुका होगा। Thank you for watching.